तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों बताने वाले कि आप लोग को MCB box connection कैसे करना जो लोग house wearing का कार सीखते हैं ये वीडियो उनके लिए काफी दा important है तो please वीडियो के end तक देखें अगर आज की वीडियो आप लोग ये पूरी complete देखते हैं तो आप लोग के मन में कर देखें ताकि आप लोग को अच्छे से जानकारी हो जाए आप लोग समझ जाए और अपने घर पर MCB box connection कर सकते कहीं पर आप लोग wiring कर देखें वहां भी आप लोग अच्छे से कर सकते कोई भी problem आपको नहीं है तो यहां पर आप लोग देखते हैं हमारे पास एक 8 model का MCB box जो कि double door का है और यहां पर हमने इसके page को खोल लिया है और आप लोग देखते हैं कि हमको कुछ ऐसा box मिल जाता इस box को अपने हम दिवाल में fit करते हैं फिर उसके बाद आपको वताते हैं कि आपको इसकी connection कैसे करना है यहां पर आप लोग चार hole देखने हैं इसी से हम इसक इसके बाइब है और जो आप लोग यहलो वाला वायर और जेड़ वाले और एक बलाइक वाला जो आप लोग वायर देखते हैं हमरे लाइन के वायर है और जो हमारा green वाला वायर है यह हमारा inverter को राटिक है तो सबसे पिले हम फटावट से MCB लगा देंगे हमारे घर पर जि लोड के बारे में नहीं पता तो हमने एक इस पर वीडियो बना दिये कि कितने लोड पर काउं से MCB लगाना है वह वीडियो आप लोग आई बटन मिल जाए तो आप लोग वहां से जाकर देख सकते हैं और आप लोग वह अच्छे से जानकारी हो जाए कि कितने लोड पर पर आप लोग दिखसते हैं कि हमने 5 MCB लगा दिया और एक इंसुलेटर लगा दिया ठीक है कि हमारे 5 रूम है तो 5 MCB हमने इसको यहां पर लगा दिया है और हमारा एक इंसुलेटर लगा है जिससे हम अपना अवन आप करेंगे ठीक जो हमना नियूटल वाला पोइंट होता है फिर आपको आगे बताते क्या करना ठीके तो आप देख से आयसे आपको जहाँ eh नीटरल वाले बिसके बाद माँ आपको आपको वीडियो veux 2 देखना है और अच्छे समझना ताकि आप लोग को अच्छे से जानकारी हो जाये और और आपकेनन्य कोई भी कोंश्चांस होता तो आपने में तैक पर सकते हैं हम लोग समझाएं के तो आप लोग देखते हैं, कि अपने neutral वाले point को हमने यहाँ पर connection कर दिया है, अब आपको क्या करना है, आप लोग को आगे ध्यान से देखना है, अब क्या करना है, कि हमारे जितने room के wire आये हुए हैं, हमारे 5 room है, तो 5 room के wire, जो line वाले wire है, इनको हम सभी MCB को ऊपर वाले point म में लगाएं, जैसे हमारा room में ज्यादा load है, तो आप लोग 16 ampere के MCB में लगाएं, जैसे zoom में ज्यादा load नहीं है, तो 10 ampere के MCB में लगाएं, जितने room में जितना load है, आप लोग उसी हिसाब से MCB लगाएं, और उसी हिसाब से wire connection करें, तो हमारे जितने room के connection है, हम लोग MCB के उपर वाले point में सारे connection कर देंगे ठीक है तो आप लोग देखते हैं हमने 3 wire को जोड दिया है और हमारे पास 2 wire और है हमारे पास Z वाला wire ज्यादा नहीं था तो हमने एक point में black वाले wire में दे दिया है line का हमने एक zoom में black वाले wire दे दिया line का ठीक है तो आप लोग देखते हैं हमने सबी रूम का connection MCB के ऊपर वाले point में कर दिया हमेरे पास 5 रूम थे उने 5 रूम के connection एक एक MCB में कर दिया पांच रूम से में ठी अब आपको क्या करना आपको धिहान से देखना है ठीक है जो वायर हमारा इन्वाइटर वाला था उसमें टेपिन लगा कर इसको छोड़ दिया कि अभी हमारे पास इन्वाइटर नहीं तो इसका connection का है और एक वायर हम जोड़ देंगे न्यूटल वाला जो की ब्लैक वाला वायर आप लोग देख सकते हैं कि जो हमारे मीटर से वायर आएंगे वह हमको जोड़ना है इन्सुलेटर के नीची वाले पॉइंट में ठीक है अब क्या करना है कि इन्सुलेटर के ऊपर वाले पॉइंट में हमको लाइन वाले में लाइन जोड़ना है और नूटल वाले में नूटल जोड़ना है तो जो हम लाइन वाला वायर जोड़ेंगे इंसुलेटर में उसको जोड़ देंगे उसके बाद में जो हमारा insulator का दूसरा point होता है उसको हम neutral से wire जोड़ेंगे और जो हमारा neutral लगा हुआ MCB box में उसी में इसको जोड़ देंगे तो आप लोग देख से थे कि हमने neutral वाले point में एक wire ले लिया है अब हम इसको insulator के ओपर वाले point में जोड़ देंगे जोड़ा neutral वाले point होगा insulator का उसमें इसको जोड़ देंगे ठीक है हमने line वाला point जोड़ दिया MCB के नीची वाले में और जोबर neutral वाले point है उसको हमने neutral में जोड़ दिया जहां पर हमने neutral वाले wire को जोड़ा था तो आप लोग देखते हमारे सारे connection एक दम अच्छे से हो चुके हैं ऐसे आपको करना उसके बाद जो आप लोगों MCB के साथ ये plate मिल जाती है इसको लगा देना MCB के नीची वाले point में ठीक हमने क्योंकि हमने wire तो एक में जोड़ा है ठीक है हमको जो line connection करना है उस सभी MCB के नीची वाले point में देना है और जो हमारे घर के wire होते line वाले उसको हमको MCB के ऊपर वाले point में connection करना है तो आप लोग देखते हमारा सारा connection एकदम अच्छे से complete हो चुका है अब जो हमारे insulator में जो नीचे point निकले हुए है जो हमने दो wire को जोड़ दिया नीचे वाले अब इनको जोड़ देना अपने meter में बस हमारा एकदम line चालू हो जाएगा ठीक है तो आप लोग देखते हैं कि हमने सभी MCB को एकदम अच्छे से लगा दिया है और हमने अब सभी MCB को आउन कर दिया है और हमारे सभी room के connection हो चुके है और यहाँ पर हमारा insulator वाला wire है इसको हम MCB box से बाहर निकाल लेंगे और अपने इसको meter में जोड़ देंगे ठीक जो आप लोग wire देख रहे हैं इसको बस हमको meter में जोड़ना बस हमारा एकदम line में चालू हो जाएगा और हमने सभी room के MCB अलग अलग कर दी हमारे 5 room है तो हमने 5 MCB को लगा दिया ठीक अब आप लोग देख सकते हैं कि हम इस wire को अपने MC box से बाहर निकाल लेंगे और इसको फटावड से meter में connection कर देंगे बस उसके बाद आपको line चालू कर देंगे बस हमारा MC box connection हो गया आप लोग को ऐसे MC box connection करना है कोई भी दिक्कत प्रेसानी आपको नहीं है आप लोग के मन में कोई भी अगर questions आता है तो आप लोग नीचे कमिन box में tag पूर सकते हैं हम नेक्स वीडियो में अच्छे समझाने क कोसिस करेंगे तो यहां पर हम वैर ना देखे इसके लिए हम flexible pipe को यूज कर दें तो आप लोग इसको यूज कर सकते कोई भी problem आपको नहीं है और जब आप लोग इसको लगा दूगे तो थोड़ा दिखने में सुन्दर लगेगा तो यहां पर हम फ्लेक्स बल पाइप का य बाद हमको इस दरवाजे को लगा देना है और अच्छे से पेंच जो हमको इसके साथ मिल जाते हैं उसको लगा कर full tight कर देना ठीक है तो यहां पर जो हमको इसके साथ पेंच मिले हुए हैं इसको अच्छे से लगा कर full tight कर देंगे बस हमार mcb box connection complete हो जाएगा आप लोग ऐस अच्छे कर सकते कोई भी दिक्कत प्रेसानी आपको नहीं है तो यहां पर फटावट से इसको tight कर देते हैं तो आप लोग देख सकते हैं कि हमने यहां पर screw ले लिया है अब ऐसे आपको tight करना है आपको कोई भी पेंच जरा सा भी ढीला नहीं छोड़ना अग्दम अच्छे से full tight कर देना है ताकि आपको बाद में कोई problem नहीं और बाद में कोई page हमारा डीला नहीं ठीक है मिच को अच्छे चे प्टावट से कर देते हैं और बस मारे अच्छे से complete हो जागा तो आप लोग देख सकते हैं अब अपने दरवाजे को बंद कर देते हैं बस मारे अच्छ की वाइरिंग कर सकते हैं आपके मन में अगर कोई भी questions हो तो आप लोग नीचे comment box में जरूर टैप करें हम नेक्स्ट वीडियो में इससे अच्छा समझाने कोशिस करेंगे और आसा करता हूं कि आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आई हो अगर आप लोग को पसंद आई हो क्योंकि आप लोग को ऐसे electrician और experiment वीडियो मिलती रहेंगी बहुत बहुत धन्यूफर जय हिंद